बहराई चिंसा के बाद अब एक्शन का दौर शुरू हो गया है एक दिन पहले नेपाल बॉर्डर पर जहां राम गोपाल मिश्रा की हत्या के आरोपी मोहमद सरफराज और मोहमद तालीम का एंकाउंटर किया गया तो वहीं दूसरे दिन महसी इलाके के महराज गंश मेर शुकरवार को पुलिस और प्रशासन की टीम पहुँची प्रशासन ने उन घरों में लाल निशान लगाए जो अवैद अतिक्रमर कर बनाए गए थे मैं लोक निर्मार विभा के तरफ से नोटिस भी चस्पा की गई है अब ये तो तैह है कि महराज गंश में बुल्डोजर गरजएगा प्रशासन के सुत्रों से मिली जानकारी के मताबिक तीन दिन में राम गुपाल मिश्रा की हत्या करने वाले आरोपी सर्फराज के घर पर बुल्डोजर चलेगा प्रशासन निबाजार में इस्थित तेज घरों पर नोटिस चस्पा किया है इन में से 20 घर मुस्लिम समुदाई के हैं तो वही 3 घर हिंदूओं के भी हैं नोटिस चस्पा करने के साथ ही अतिक्रमन कारियों से 3 दिन के भीतर घर को खाली करने का निर्देश दिया गया है स्वताह अतिक्रमन ना हटाने पर बुल्डोजर चला कर कारवाई की जाएगी राम गुपाल मिश्वा की हत्या करने वाले मुख्या रूपी सर्फराज का घर भी इस कारवाई की जद में आया है बतादे की सर्फराज ही वह शक्स है जिसने जुलूस के बीच राम गुपाल को अगवा कर उसकी हत्या की थी सर्फराज ने पहले राम गुपाल को अगवा किया फिर 35 गोलिया मार कर उसकी हत्या कर दी हत्या किस वारदात में सर्फराज के साथ उसके पिता अब्दुलहमीद भाई मोहम्मद वहीन सहित दो अन्य लोग भी शामिल थे बीते गुरुवार को नेपाल बॉर्डर पर पुलिस ने इन में से दो लोगों मोहम्मद सर्फराज और मोहम्मद तालीम का एनकाउंटर किया ये हांडा बसेहरी नहर से होते हुए नेपाल भागने के फिराग में थे इनपुट मिलते ही UPSTF की टीम ने इनको घेल लिया पुलिस ने पहले तो आरोपी उसे सरेंडर करने को कहा लेकिन आरोपी फाइरिंग करने लगे इस दोरान पुलिस ने भी जवाबी कारवाई की जवाबी कारवाई में गोली लगने से महम्मद सर्फराज और महम्मद तालीम घायर हो गए वही अन्या अब्दुलहमीद, महम्मद फहीन और महम्मद अवजल को भी गिरफतार कर लिया गया है अब महराजगन जिलाके में बुल्डोजर एक्शन को लेकर लोग सकते में है वही ये भी जानकारे निकल कर सामने आई है कि यहां बुल्डोजर एक्शन होना पहले से ही प्रस्तावित है बाजार में सड़क के दोनों तरफ बने मकानों में से कई ने अतिक्रमण कर बनाया है एक साल पहले में CSDM और PWD विवाग की टीम ने बाजार में नाब जोक कर अतिक्रमण कर बनाये गए घरों पर निशाना लगाया था हलंके निशाना लगाने के बाद अक्षन नहीं हुआ अब जब इंसा भड़की तो आनन फानन में कारवाई का दौर शुरू हो गया